Hey everyone, my name is Vishwadeep और आपका स्वागत करता हूं GATE Wallah चैनल पे। बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन जो शॉकिंग न्यूज मिल रही है बहुत सारे अलग-अलग स्टूडेंट से मैसेजेस के थ्रू मुझे, वो ये है कि उनकी रैंक एक्सपेक्टेड रेंज में थी कि इस कॉलेज में उन्हें एडमिशन मिल जाएगा, बट ऑफर नहीं आया। इनफैक्ट GATE AIR 1 को IISc बैंगलोर से ऑफर रिसीव नहीं हुआ। एक स्टूडेंट GATE 64 रैंक लेके आया है और किसी भी कॉलेज से, एक भी किसी भी कॉलेज से, iit बॉम्बे, IISc बैंगलोर, किसी भी कॉलेज से, इनफैक्ट दूसरे दो आईआईटीज में भी उन्होंने अप्लाई करके रखा था, वहां से भी उन्हें ऑफर नहीं आया है। इसका क्या रीजन है? मैंने IISc बैंगलोर के एडमिशन पोर्टल पे कॉल करवाया है एक स्टूडेंट के थ्रू जो कि एलिजिबल था, और उनको ये इंफॉर्मेशन मिली है कि एक टेक्निकल इशू, टेक्निकल ग्लिच की वजह से स्टूडेंट्स को ऑफर नहीं गए हैं, तो सेकंड राउंड में जो है वो ऑफर रिलीज हो जाएंगे। अब स्टूडेंट्स के मन में एक आइडिया, एक पर्टिकुलर डर सा हो जाएगा कि सर हमें जो रैंक मिल रही या हमारी जो रैंक है उससे नीचे वाले स्टूडेंट्स को अगर अभी फ्रीज हो गया तो क्या होगा ऑप्शन, मतलब कि नीचे रैंक वालों को जिनको ऑफर आया है उस कॉलेज से और अगर उन्होंने सारी सीट ब्लॉक कर ली और हमारे पास ऑप्शन नहीं बचा तो हम क्या करेंगे। Don't worry about it, it is IISc and IIT bank IITs जो कि आपको ऑफर देने वाले हैं। तो अगर ऐसा कुछ प्रॉब्लम आया तो ऐसा कभी नहीं होगा कि आप जो एलिजिबल ज्यादा हैं, जिनकी अच्छी रैंक है, स्कोर है, उनको छोड़ के और दूसरे कॉलेज में दूसरे स्टूडेंट्स को, नीचे वाली रैंक के स्टूडेंट्स को उसी कैटेगरी में एडमिशन मिल जाए। हो सकता है वो सीट्स बढ़ा दें या हो सकता है वो टेक्निकल ग्लिच जो है सॉल्व कर पाएं, बट स्टिल मैं चाहता हूं कि अगर आप में से किसी के साथ भी ऐसा हुआ है कि आपको भी ऐसे मार्क्स या रैंक है जो भी कुछ आया है उसके बेसिस पे आपको एक्सपेक्टेड था कि इस कॉलेज में आपको एडमिशन मिल सकता था, क्योंकि ये तो बहुत नॉर्मल सी बात है, मेरी रैंक है पच्चीस, ट्वेंटी फाइव और ऑल इंडिया रैंक 25 से मुझे iit बॉम्बे तो एडमिशन मिल ही सकता था, पर नहीं मिला, ऑफर नहीं आया, किसी कॉलेज से ऑफर नहीं आया है जो कि आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ के अराउंड भी है आपका जो कि रैंक या स्कोर है। तो आप एक काम कीजिए, आप एडमिशन सेल्स में कॉल करके पूछिए, COAP के भी और कॉलेजेस के भी, इंडिविजुअल कॉलेजेस के भी, जहां से ये ऑफर रिलीज हुए हैं उनके। आप एक बार चेक करिए, कॉल करके, मेल करके बात करने की कोशिश करिए, रिजॉल्व करने की कोशिश करिए अपने एंड पे। Don't just wait for the offer of the second round. मैं स्टिल कहता हूं, अर्ज करता हूं, आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग कॉल करके, मेल करके कम्युनिकेशन कीजिए। अगर कोई प्रॉब्लम आती है, कोई इश्यू आती है तो हम ट्राई करेंगे आपके बिहाफ पे इस पर्टिकुलर चीज को रिजॉल्व करवाने की और कम्युनिकेट करने की, बट स्टिल आप लोग अपनी तरफ से तो करने की कोशिश करिएगा ही करिएगा। अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है कि आपका एक्सपेक्टेड स्कोर था फिर भी रैंक के हिसाब से आपको वो कॉलेज नहीं मिला है तो आप जरूर से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जाइएगा। ये जो दो तीन इंसिडेंट मेरे पास रिपोर्ट हुए हैं वो कंप्यूटर साइंस रिलेटेड फील्ड से हैं। अगर दूसरी ब्रांच के स्टूडेंट के साथ भी ऐसा हुआ है तो जरूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में डाल के जाइएगा, ताकि हम इस पर्टिकुलर चीज के तह तक जा सकें, इसके डीप रूट कॉज तक जा सके कि ऐसा क्यों हुआ है और आप लोगों की हेल्प कर पाएं। इसके अलावा अगर किसी को और इंफॉर्मेशन मिलती है कि हाँ सर हमने मेल किया या कॉल किया, ऐसा हमारे पास रिप्लाई आया है, तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर जाइएगा, ताकि दूसरे स्टूडेंट जो हैं, जो टेंशन में हैं, वरी में हैं, उनका भी सॉल्यूशन जो है, उनको भी ये सॉल्यूशन मिल जाए। एक्सपेक्टेड तो नहीं था, बड़े-बड़े कॉलेजेस और COAP जैसा पोर्टल मेंटेन करने वाले इस बार iit कानपुर कर रहा है आई गेस, हाँ जी, तो उनसे एक्सपेक्टेड तो नहीं है कि ऐसे टेक्निकल ग्लिच या प्रॉब्लम वो वहां से क्रिएट हो, बट स्टिल टेक्निकल प्रॉब्लम्स का कोई कह नहीं सकते, कभी भी कोई भी गलती जो है कर सकते हैं, कहीं से भी गलतियां हो सकती है, हो सकता है वो एक्सपेक्टेड ना हो बट कहीं ना कहीं बैकग्राउंड ग्लिच की वजह से हो गया हो। डोंट वरी अबाउट इट, आपको आपका वर्थ का कॉलेज, आपका जो भी डिजर्विंग कॉलेज है वो मिलेगा, अभी नहीं तो नेक्स्ट राउंड में, पर मिल जरूर जाएगा। कमेंट करके जरूर जाइएगा अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है या नहीं हुआ है etcetera, so that we will be informed more from you guys. Keep learning. अगर आप लोग अगले साल का ट्राई कर रहे हो GATE के लिए तो उसके लिए learning, if you are going for M Tech उसके लिए keep learning, but keep learning. Thank you, bye bye.